राधे राधे, जय माता की भक्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ spiritual gyan sadhana में और आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि spiritual gyan sadhana को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जिस प्रकार प्रत्येक महीने एकादशी तिथि का व्रत आता है, गणेश चतुर्थी का व्रत आता है, अष्टमी का व्रत आता है, उसी प्रकार से प्रत्येक महीने में pradosh vrat भी रखा जाता है। pradosh vrat बार के अनुसार होता है। जैसे यदि त्रयोदशी तिथि मंगलवार को होती है तो उसे भौम pradosh vrat के नाम से जाना जाता है। pradosh vrat के अनेक लाभ होते हैं। भगवान शिव की प्रसन्नता के लिए, माता पार्वती की प्रसन्नता के लिए pradosh vrat किया जाता है। जय माता की, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। बताने के लिए कमेंट में जय माता की, राधे राधे अवश्य ही लिखिएगा। तो भक्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आश्विन मास के pradosh vrat के विषय में। आश्विन महीना चल रहा है और शुक्ल पक्ष है और अंग्रेजी के अनुसार अक्टूबर का ये महीना है। तो आश्विन मास के शुक्ल पक्ष के pradosh vrat की पूर्ण जानकारी आज आपको मिलेगी कि व्रत की डेट क्या है और इस व्रत में हमें किस प्रकार के नियमों का पालन करना चाहिए, क्या उपाय करना चाहिए, किस प्रकार भगवान शिव को प्रसन्न करके हम अपने निरोगी काया प्राप्त कर सकते हैं और धन का लाभ प्राप्त कर सकते हैं और बहुत अधिक पुण्य फल देने वाला ये व्रत होता है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज की वीडियो। धर्म ग्रंथों के अनुसार जब मंगलवार को त्रयोदशी तिथि आती है तो उसे भौम pradosh vrat कहा जाता है। इस दिन पूजा और व्रत करने वालों को शिव और हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है। हर तरह के दोषों का नाश होता है। व्यक्ति मानसिक और आर्थिक परेशानियों से छुटकारा पा लेता है। भगवान शिव को समर्पित यह व्रत जो भी व्यक्ति रखता है उसका शिव उसकी मनोकामनाएँ पूर्ण करते हैं। वर्ष भर में 24 pradosh vrat आते हैं, लेकिन भौम pradosh vrat भी श्रेष्ठ माना जाता है। आइए जानते हैं october में भौम pradosh vrat की डेट क्या है। october के महीने में आश्विन माह का दूसरा pradosh vrat है 15 october 2024 को। ये मंगलवार को पड़ रहा है। मंगलवार का दिन होने के कारण ही इसे भौम pradosh vrat के नाम से जाना जाएगा।
आश्विन शुक्ल त्रयोदशी तिथि की प्रारंभ जो है वो हो रहा है 15 अक्टूबर 2024 को शाम छः बजकर बारह मिनट से और इसका समापन हो रहा है 16 अक्टूबर 2024 दोपहर तीन बजकर दस मिनट पर। भगवान शिव की पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर इक्यावन मिनट से शुरू होगा, जो रात आठ बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। भौम प्रदोष के व्रत के दिन शिव पूजा के लिए आपको दो घंटे तीस मिनट का समय मिल रहा है। भौम प्रदोष व्रत अच्छी और निरोगी काया के लिए, स्वास्थ्य लाभ के लिए और लंबी आयु के लिए किया जाता है। भौम प्रदोष व्रत मंगलवार को आता है। मंगलवार हनुमान जी का दिन बताया गया है। साथ ही यह मंगल ग्रह से भी संबंधित है। यह व्रत करने वालों को कुंडली में मांगलिक दोष से छुटकारा मिलता है। आर्थिक परेशानियां दूर करने या कर्ज से मुक्ति पाने के लिए भौम प्रदोष व्रत अचूक माना गया है। प्रदोष व्रत भगवान शिव को समर्पित है। प्रदोष व्रत में ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्य भगवान को जल अर्पण करना चाहिए और भगवान शिव के निमित्त बैठकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए कि आज हम प्रदोष का व्रत कर रहे हैं, प्रभु स्वीकार करें। और क्षमा प्रार्थना, कथा, आरती करना कभी नहीं भूलना चाहिए। सुबह के समय पूजा करने के बाद प्रदोष काल में पूजा करना अति आवश्यक होता है और शिवालय में जाकर यदि पूजा करते हैं तो बहुत ही उत्तम है। किंतु यदि आपके पास समय नहीं है या फिर शिवालय आप किसी भी कारण से जा नहीं सकते हैं कि मंदिर घर से बहुत दूर है या जाने की मनाही है, जो भी है कारण हो, आप घर में भी भगवान शिव का प्रदोष काल में पूजन करें। यदि प्रदोष व्रत कर रहे हैं, यह समय होता है माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का और प्रदोष व्रत करने वालों के घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं रहती है। सभी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला यह व्रत है। पूरे दिन फलाहार करके व्रत रखा जाता है। वैसे तो नमक का प्रयोग नहीं करना चाहिए, किंतु यदि स्वास्थ्य संबंधी समस्या है या किसी भी प्रकार से कोई परेशानी है तो सेंधा नमक का प्रयोग करके इस व्रत को किया जाता है। अन्न का प्रयोग, अनाज का प्रयोग इस व्रत में नहीं किया जाता है। शाम तक इस व्रत को करके आप फलाहार, दूध, दही, फल आदि ले सकते हैं। कूटू सिंघाड़े का आटा का भोजन कर सकते हैं भगवान को भोग लगाकर। और शाम के समय प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा करें पंचोपचार विधि से, षोडशोपचार विधि से। और इसके अतिरिक्त भगवान की जो व्रत की कथा है, जैसे भौम प्रदोष व्रत की कथा सुने और <clears throat> प्रदोष व्रत की कथा अवश्य सुने, साथ ही भगवान की आरती करें। और उपवास रखने के बाद शाम के समय पूजा करने का ध्यान रखिएगा, अवश्य ही करनी चाहिए। भौम प्रदोष व्रत के दिन तीन शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन रुद्राभिषेक करने के लिए शिववास भी है।
और दृक पंचांग के अनुसार इस वर्ष आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि का जो व्रत है वो 15 अक्टूबर दिन मंगलवार को ही रखना है। भौम pradosh vrat आपके समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करेगा। इस दिन प्रातःकाल से ही वृद्धि योग बनेगा जो दोपहर दो बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। उसके बाद से ध्रुव योग होगा। भौम pradosh vrat पर रवि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेंगे। भौम pradosh vrat पर सर्वार्थ सिद्धि योग रात में दस बजकर आठ मिनट से प्रारंभ होगा, जो कि अगले दिन 16 अक्टूबर को सुबह छः बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। वहीं रवि योग भी रात में दस बजकर आठ मिनट से अगले दिन सुबह छः बजकर तेईस मिनट तक है। इन योग के अलावा इस दिन पूर्व भाद्रपद नक्षत्र है जो प्रातःकाल से रात दस बजकर आठ मिनट तक रहेगा। उसके बाद से उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है। भौम प्रदोष के व्रत के दिन आप रुद्राभिषेक करा सकते हैं। इस दिन शिववास नंदी पर है जो 16 अक्टूबर को देर रात बारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद शिववास भोजन में है। pradosh vrat को पूरे दिन पंचक है। यह पंचक 13 अक्टूबर को तीन बजकर चवालीस मिनट से ही लग रहा है। रविवार को लगने वाला पंचक रोग पंचक कहलाता है। रोग पंचक से लोगों को शारीरिक परेशानियां होती हैं। जो लोग भौम pradosh vrat रखकर भगवान शिव की पूजा करते हैं उन पर महादेव की अपार कृपा होती है। शिव शिव कृपा से उनके दुख दूर हो जाते हैं, पाप मिटते हैं और जीवन सुखमय होता है। भोलेनाथ के आशीर्वाद से आरोग्यता, धन संपत्ति प्राप्त होती है। इसके अतिरिक्त व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अब हम आपको एक छोटा सा बहुत सुंदर सा उपाय बताते हैं कि जब आप pradosh vrat में भगवान शिव और माता पार्वती का पूजन करते हैं तो सबसे पहले गणेश जी, माता पार्वती, नंदीश्वर और कार्तिकेय जी का पूजन करना चाहिए। उसके बाद भगवान शिव का पूजन करना चाहिए, तब भगवान शिव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। साथ ही इस दिन माता पार्वती को एक चुन्नी, सिंदूर, बिंदी, आलता और चूड़ियाँ, इस तरीके से पांच सामग्री यदि आप चला चढ़ाते हैं तो भगवान शिव के साथ माता पार्वती की कृपा प्राप्त होती है और माँ अखंड सौभाग्य का वर देती हैं। साथ ही संतान संबंधी यदि कोई समस्या है तो भी आप भगवान शिव और माता पार्वती से प्रार्थना कीजिए। भगवान बहुत दयालु हैं, आपकी समस्या को अतिशीघ्र वो समाप्त करेंगे। वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल हो तो लाइक कीजिएगा। चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको महत्वपूर्ण वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। तो भक्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अपना प्यार, सपोर्ट, आशीर्वाद सना सदा बनाए रखिए spiritual gyan sadhana के साथ। भगवान भोलेनाथ, माता पार्वती की कृपा आप सभी पर सदा ऐसे ही बरसती रहे। भगवान शिव, माता पार्वती आपके समस्त जीवन के कष्टों को दूर करें, आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें। कमेंट में जय माता की राधे राधे अवश्य लिखिएगा। जय माता की राधे राधे।